एतिहासिक मेले में बाली और सुग्रीव के बीच युद्यम में मर्यादापुर्शुत्म राम के हाथों बाली का हुआ बर्द पत्यपुर्शनपत के खज़वा कस्वे में चल रही दस दिवसिय एतिहासिक मेले में आज मर्यादा पुरशोतम राम अपने भाई लक्षमन के साथ सीता का पता लगाते लगाते सवरी के आसरम पहुशते हैं वहीं दूसरी तरफ सवरी अपने सामने भगवान को देकर प्रेम में विवल होकर भगवान की आववगत में इतनी लीन हो जाती है कि उसे याद ही नहीं रहता कि जो बेर भगवान को खिला रही है वहाँ बेर खुद चकते हुए मीठे बेर भगवान को खिला रही थी और भगवान राम जानते हुए कि बेर जूटे है फिर भी भगवान और भक्त के बीच यहाँ अनुठा प्रेम था वहीं दूसरी तरफ सवरी के आसरम में हनुआन भी पहुच गए क्योंकि सुग्रीव और बाली दौनों बानर सगे भाई होने के बाद भी भाईयों में इसनिहा नहीं था क्योंकि बाली ने सुग्रीव की पत्नी को अपनी पत्नी बना लिया था बाली भी बलवान था सुग्रीब को लगा कि बाली ने तो राम और लक्षमन को हमें मानने के लिए तो नहीं भेजा यही सोच कर हनमान को भेजा था हनमान ने राम और लक्षमन को अपने कंधे पर बिठा कर सुग्रीब के पास लाए मितरता कराई साथ में सीता माता की खोज में शामिल होने का सुग्रीब ने वचन लिया सुग्रीब ने अपने भाई के द्वारा अपमानित होने की व्यथा बताई फिर बाली और सुग्रीब के बीच हुए युद्ध में भगवान राम ने बाली का बत करते हुए सुग्रीब की पत्नी को बापस कराया इस लीला की मंचन में लोगों की भारी भीड के सासाथ पुलिस प्रैशाशन भी मौचूद रहा अमर्दीर द्रपाथी की फतरपुर से रिपोर्ट